डेंटिस्ट को सबसे ज्यादा पूछा जाने वाला सवाल कि सबसे अच्छा टूथपेस्ट कौन सा है, या तो हमारे लिए कौन सा टूथपेस्ट बेस्ट रहेगा। लेकिन friends, one size fits all, यानी कि एक ही नुस्खा है जो हर किसी कंडीशन में पुरवार या तो असरदार साबित हो, ऐसा नहीं हो सकता है। यहाँ पे आंसर है कि आपके दांतों और मसूड़ों की कंडीशन के हिसाब से हम डेंटिस्ट ये डिसाइड करते हैं कि कौन सा टूथपेस्ट आपके लिए सही रहता है। किन किन लोगों का ये क्वेश्चन रहता है कि बच्चों के लिए और बड़ों के लिए क्या हम सेम टूथपेस्ट यूज कर सकते हैं, या तो किसी किसी में सड़न ज्यादा आगे बढ़ने का सवाल रहता है, या तो किसी के दांतों में सेंसिटिविटी यानी कि ठंडा गर्म लगने की प्रॉब्लम रहती है। तो ये हर किसी कंडीशन के लिए हमको अलग से टूथपेस्ट का कैटेगरी प्रिस्क्राइब करना पड़ता है। फ्रेंड्स, मैं DR.MITUL SOJITRA आज टूथपेस्ट को लेकर आपकी हर कंफ्यूजन का दूंगा जवाब, और ये वीडियो देख के आप घर बैठे ही अपने दांतों और मसूड़ों के हिसाब से कौन सा टूथपेस्ट आपके लिए सबसे ज्यादा असरदार है वो घर बैठे डिसाइड कर पाओगे। तो फ्रेंड्स, अगर चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिए, और ऐसे ही हेल्थ और हैप्पीनेस से जुड़े वीडियो को देखने के लिए देखते रहिए हमारा चैनल। टूथपेस्ट को मैंने कैटेगोरिकली पांच डिवीजन में डिवाइड किया है। Coming to the first slide, सबसे पहले बात करते हैं हर्बल कैटेगरी की, यानी कि जो आयुर्वेदिक टूथपेस्ट आज मार्केट में बहुत सारे अवेलेबल है। वैसे मैं एलोपैथी डॉक्टर हूँ, लेकिन काफी सारे रिसर्च और आयुर्वेदिक टूथपेस्ट का मैं नॉलेज रखता हूँ। तो यहाँ पे मैं कहना चाहूंगा कि बेसिकली टूथपेस्ट हम इसलिए यूज करते हैं कि ताकि दांतों और मसूड़ों में जम गंदगी को हम साफ कर सके, स्टेन्स को हटा सके, अपने मुंह को, अपने ओरल हेल्थ को एक अच्छे से फ्रेश फीलिंग दे सके, हमारी सांसें फ्रेश हो जाती है। तो ये सब चीजों के लिए हर्बल टूथपेस्ट आप यूज कर सकते हो, इसके कोई ज्यादा साइड इफेक्ट्स नहीं होते हैं। लेकिन किसी किसी को ये रिक्वायरमेंट रहती है कि अपने दांतों को ब्राइटन यानी कि और थोड़ा ज्यादा चमकने वाले सफेद करना हो, तो ये प्रॉपर्टी हर्बल टूथपेस्ट में नहीं रहती है। तो इसके लिए आपको दूसरी कैटेगरी के केमिकल वाले टूथपेस्ट यूज करना पड़ता है। लेकिन अगर ब्राइटनिंग का आपको रिक्वायरमेंट नहीं है तो अपने दांत और मसूड़ों को हेल्दी रखने के लिए आप डेफिनेटली हर्बल टूथपेस्ट यानी कि आयुर्वेदिक फॉर्मुलेशन वाले टूथपेस्ट जैसे कि पतंजलि का dantkanti है, वो काफी अच्छा है हर्बल की कैटेगरी में, या तो डाबर रेड का भी आप यूज कर सकते हो। तो काफी सारे हर्बल टूथपेस्ट है जिसमें से ये आप प्रेफर कर सकते हो। फ्रेंड्स, यहाँ पे हम किसी ब्रांड को सपोर्ट या तो प्रमोट नहीं कर रहे, लेकिन आपका मेरा मकसद है आपको ट्रूथ और फैक्ट्स बताना ये टूथपेस्ट के बारे में, ताकि आपके लिए कौन सा टूथपेस्ट बेस्ट रहेगा वो आप डिसाइड कर सके। तो coming to the second category, वो है केमिकल टूथपेस्ट। केमिकल टूथपेस्ट यानी कि इसमें कोई भी नेचुरल कंटेंट नहीं रहता है, सिंथेटिकली डिराइव किए गए जो फॉर्मुलेशन है वो केमिकल से ये टूथपेस्ट बनते हैं। अब इसमें एडवांटेज ये रहता है कि इसमें फ्लोराइड्स रहता है। तो फ्लोराइड है वो आजकल काफी सारे लोग हैं जो यूट्यूबर्स हैं वो फ्लोराइड को एक बहुत ही नेगेटिव चीज बता के इससे को अवॉइड करने का बोलते हैं। लेकिन फ्रेंड्स, यहाँ पे मैं बहुत ही क्लियर करना चाहूंगा कि फ्लोराइड्स जो रहता है ये टूथपेस्ट में, वो कैविटीज को फाइट करने में, यानी कि जिन लोगों को ज्यादा दांतों में सड़न की समस्या रहती है उसको फाइट करने में फ्लोराइड वो बहुत ज्यादा हेल्पफुल रहता है।
और फ्लोराइड्स के साइड इफेक्ट तभी है जब भी आप उसको अगर निगल जाते हैं, यानी कि स्वेलो करते हैं। अगर फ्लोराइड को अंदर लिया नहीं जाता है और खाली टूथपेस्ट में इस्तेमाल करके अगर आप थूक देते हो, स्पिट कर देते हो, तो ये केमिकल टूथपेस्ट में फ्लोराइड का कोई भी आपको साइड इफेक्ट नहीं होता है, लेकिन एडवांटेज ज्यादा होता है कि फ्लोराइड की वजह से आपकी जो सड़न की प्रोसेस है वो स्लो हो जाती है और आप सड़न और कैविटी से बच सकते हैं। तो फ्रेंड्स, इसमें जो कमर्शियली अवेलेबल टूथपेस्ट है वो है Colgate का, pepsodent का, closeup का भी आप यूज कर सकते हो। इवन मिसवाक, काफी लोगों को ये गलतफहमी है कि वो आयुर्वेदिक टूथपेस्ट है, लेकिन मिसवाक में भी केमिकल टूथपेस्ट की कैटेगरी में ही आता है। तो इसमें से आप कोई भी टूथपेस्ट यूज कर सकते हो। इसमें एक एडेड एडवांटेज ये रहता है कि ये आपके टीथ को ब्राइटनिंग यानी कि थोड़ा शाइन देने में आपकी हेल्प कर सकता है। इसमें एक और एक कंटेंट रहता है जिसको बोलते हैं एस एल एस यानी कि सोडियम लोराइल सल्फेट। तो उसका ब्लीचिंग का, एंटी ब्लीचिंग का प्रॉपर्टी है, तो इससे थोड़ा दांत को आपको हल्का सा चमकाने में उसका एक रोल रहता है। और काफ़ी देखा जाए तो ये फोमिंग एजेंट है, यानी कि जो ब्रश करने के टाइम पे जो ज़्यादा बबल्स या तो झाग बनती है वो ये एस एल एस के कारण होती है। तो काफ़ी लोग ये सोचते हैं कि जो हर्बल टूथपेस्ट यूज़ करते हैं वो अच्छे से ब्रश को घिसते रहते हैं क्योंकि उसमें झाग ज़्यादा नहीं बनती है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे ऐसा कुछ नहीं है कि अगर आपको बबल या तो फॉर्मिंग नहीं होता है तो आप और ज़्यादा प्रेशर दे के दांत को घिसो, क्योंकि ज़्यादा प्रेशर देने से दांत घिसते चले जाते हैं और दांत है वो धीरे-धीरे करके उसका ऊपर का लेयर कमज़ोर होता है। सबसे इंपॉर्टेंट बात मैं यहाँ पे जोड़ना चाहूँगा कि टूथपेस्ट का जितना महत्व है उससे ज़्यादा टूथ ब्रशिंग के टेक्निक का भी महत्व है, क्योंकि अगर आप अच्छे से मैन्युअली ब्रश नहीं करोगे तो जो प्लाक और जो काफ़ी जो खुराक वगैरह फंसा हुआ है अपने मसूड़ों और दांत के बीच में वो निकलेगा नहीं और आगे जाके कैलकुलस में कन्वर्ट होकर आपके मसूड़ों को नुकसान पहुंचा सकता है। तो फ्रेंड्स, ब्रशिंग टेक्निक की आपको डिटेल में जानकारी लेके आई बटन पे उसका लिंक आ जाएगा और डिस्क्रिप्शन पे भी मैं लिंक डाल दूंगा, आप वो देख के मेक श्योर कर सकते हैं कि कौन सा प्रॉपर ब्रशिंग टेक्निक आपके लिए सही रहेगा। Coming to the next category, coming to the third category, वो है वाइटनिंग टूथपेस्ट। काफी लोगों की ये रिक्वायरमेंट रहती है कि उनको अपने दांत येलोइश या तो थोड़ा पीलापन वाले लगते हैं, तो उसके लिए हम वाइटनिंग टूथपेस्ट सजेस्ट करते हैं कि जिसमें हिमालया का स्पार्कलिंग वाइट है, या तो ग्लाइजर भी एक अच्छा टूथपेस्ट है, या तो आप स्नोडेंट प्रेफर कर सकते हो। तो ये टूथपेस्ट बेसिकली उसमें एब्रेसिव एजेंट्स रहते हैं, यानी कि वो दांतों के जो ऊपर के इरेगुलरिटीज या तो पीलापन है उसको हटाते हैं। अब एब्रेसिव टूथपेस्ट, क्योंकि इसमें एब्रेसिव का कंटेंट रहता है, तो जिनको दांतों में झंझनाहट या तो मसूड़ों की प्रॉब्लम है उसमें ये हम सजेस्ट नहीं करते हैं। तो ये केसेस में आप ये वाइटनिंग के टूथपेस्ट नहीं यूज करें। और किसी को पीलापन अगर दूर करना है तो ये टूथपेस्ट के लगातार इस्तेमाल, यानी कि आपको मिनिमम 6 से 8 हफ्ते इसको यूज करना पड़ता है, तब जाके ये वाइटनिंग का इफेक्ट आपको दिखता है। लेकिन यहाँ पे मैं खास ये कहना चाहूंगा कि आप वाइटनिंग टूथपेस्ट है वो एक लिमिटेड टाइम के लिए प्रेफर करें, पूरा कंटिन्यू आप लाइफ टाइम के लिए ना करें, क्योंकि आगे जाके इसके एब्रेसिव एजेंट के हिसाब से आपके दांतों के ऊपर के लेयर को डैमेज हो सकता है और आगे जाके सेंसिटिविटी और झंझनाहट की प्रॉब्लम अगर ये ज्यादा मात्रा में यूज करते हैं तो रह सकती है। अब coming to the next slide, बच्चों के लिए हम क्या अलग से टूथपेस्ट यूज करना होता है, वो सब लोगों का एक बहुत ही कॉमन क्वेश्चन रहता है। तो फ्रेंड्स, जो हमारे रेगुलर टूथपेस्ट है वो हम बच्चों के लिए नहीं प्रेफर करते, क्योंकि उसमें फ्लोराइड वाला कंटेंट रहता है और अगर बच्चे गलती से अगर ब्रश करने के टाइम पे वो बिना स्पिट किए, यानी कि बिना थूके अगर निगल जाते हैं तो आगे जाके फ्लोराइड की वजह से प्रॉब्लम हो सकती है। इसलिए बच्चों के लिए स्पेशल कैटेगरी में हम चीरियो जेल, जो भी एक अच्छा फेमस प्रोडक्ट है, कीडोडेंट है, या तो फिर एबट का कैंडी कॉप आता है, ये टूथपेस्ट हम प्रेफर करते हैं कि ताकि अगर बच्चे ब्रश करने के टाइम पे भी अगर ये टूथपेस्ट को अगर इंजेस्ट कर लेते तो भी उसमें कोई साइड इफेक्ट नहीं आता है। तो फ्रेंड्स, बच्चों के लिए इसमें से आप कोई भी ब्रांड का टूथपेस्ट आप प्रेफर कर सकते हैं। अब coming to the next slide, दांतों में झंझनाहट यानी कि अगर ठंडा गर्म लगने की किसी को प्रॉब्लम है तो इसमें सेंसिटिविटी के टूथपेस्ट हम प्रेफर करते हैं। उसमें सबसे कॉमन टूथपेस्ट ज्यादा यूज होता है वेंटेज, या तो फिर हाइडेंट प्रो भी पेशेंट्स को प्रिस्क्राइब करते हैं। सबसे एवरग्रीन प्रोडक्ट है उसमें आर ए thermoseal, जो काफी टाइम से चल रहा है और काफी पेशेंट्स में इसका हमने इफेक्ट देखा है। तो ये तीनों में से आप कोई भी टूथपेस्ट सेंसिटिविटी के लिए यूज कर सकते हैं। वेंटेज में थोड़ा बर्निंग सेंसेशन का कंप्लेन आता है, हाइडेंट प्रो में वो कंप्लेन नहीं रहता है। ये टूथपेस्ट को आपको कैसे यूज करना है, तो ब्रश में लेके आप पहले दांतों के ऊपर अच्छे से अप्लाई कर देना होता है, या तो आप डायरेक्ट फिंगर से भी अप्लाई कर सकते हो। बाद में पांच से दस मिनट इसको ऐसे रखे रहना होता है और बाद में ब्रश से ऐसे क्लीन करना होता है, तब जाके इसका सेंसिटिविटी में इफेक्ट आता है। अगर आप ये डिटेल में जानना चाहते हैं कि झंझनाहट अगर हो तो उसमें क्या सोल्यूशन है, तो ऊपर आई बटन पे उसका लिंक आ जाएगा, आप वो वीडियो जाके देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हमने समझा तो कि प्रॉब्लम के हिसाब से अगर किसी को सेंसिटिविटी की प्रॉब्लम है तो कौन सा यूज करना चाहिए, अगर किसी को हर्बल कंटेंट प्रीफर करते हैं तो कौन सा टूथपेस्ट बेस्ट रहता है, अगर सड़न की समस्या है तो उनको केमिकल वाले टूथपेस्ट और फ्लोराइड कंटेनिंग टूथपेस्ट का हम ज्यादा आग्रह करते हैं। तो फ्रेंड्स, आज के वीडियो हमने टूथपेस्ट के डिसएडवांटेजेस और एडवांटेजेस समझे। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो उसको लाइक और शेयर जरूर करें, और कुछ भी डाउट है टूथपेस्ट या तो ब्रशिंग के रिगार्डिंग तो खास करके कमेंट करके हमें बताइए, ताकि नेक्स्ट वीडियो में हम अपने डाउट का सोल्यूशन दे सकें।